A very good afternoon to everyone. आज के इस Editorial में बात होने वाली है एक ऐसे टॉपिक के ऊपर जिसको पढ़ने के बाद आपको या फिर जो भी व्यक्ति इस न्यूज़ के बारे में जानता हो उसे ज़रूर राहत की अनुभूति होगी, क्योंकि बात हो रही है उस दुर्दांत कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की जिसके चपेट में विश्व के अधिकांश देश आ गए थे। खासकर 20 देशों में तो इसका काफ़ी प्रकोप था। 2020 का वो मंजर सबको याद होगा जो पूरे विश्व को हिलाकर रख दिया था। क्या आम, क्या खास, क्या बड़ी बड़ी अर्थव्यवस्थाएँ सब देखती रह गई, अपने लोगों की जान बचाने में कामयाब नहीं हो पाई। अमेरिके जै, अमेरिका जैसा सुपर पावर देश भी अपने नागरिकों को मरने से नहीं रोक पाया। तो बात हो रही है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की, और ये पेंडेमिक दिन पे दिन अपना असर, या कह सकते हैं इसका असर दिन पे दिन घटता जा रहा है। और डब्ल्यू एच ओ ने जो 2020 में इसे हेल्थ इमरजेंसी घोषित किया था, एक पेंडेमिक घोषित किया था, अब डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक अनाउंसमेंट किया है जिसमें इसे कहा गया है कि कोविड नाइन्टीन अब क्या हेल्थ ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी नहीं रहा। यानी जो पहले इसको 2020 में दर्जा दिया गया था ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी की, यानी वैश्विक स्वास्थ्य आपातकाल की, अब इसे उस श्रेणी से बाहर निकाल दिया गया है। इसका मतलब ये नहीं है कि कोविड नाइन्टीन का खतरा अभी टल गया है, कोविड नाइन्टीन अभी भी जारी, यानी ऐसा समझ सकते हैं। कुछ अगर एडिशनल जानकारी आपको लेनी है तो डब्ल्यू एच ओ जो होता है वो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, इसके बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी होनी चाहिए। इसकी स्थापना का जो का, काल कह सकते हो या साल कह सकते हो, seven April two thousand nineteen forty eight में हुआ था, और टू थाउजेंड यानी सात अप्रैल दो उन्नीस सौ अड़तालीस को इसकी स्थापना हुई थी। करीब पचहत्तर साल हो गए इसके स्थापना के। इसका काम है पूरे वर्ल्ड का जो हेल्थ से रिलेटेड जो भी इशू है, खासकर वैश्विक इशू है, उसको मॉनिटर करना, उसके लिए गाइडलाइन देना। और इसका अगर हम लोग इसकी हेडक्वार्टर्स की बात करें तो इसकी हेडक्वार्टर्स की बात करें तो ये जिनेवा में है। और जिनेवा कहाँ है? स्विट्ज़रलैंड में। तो स्विट्ज़रलैंड के जिनेवा में इसका क्या है? हेडक्वार्टर्स है। और टेड्रोस अधनोन, टेड्रोस अधनोन अभी फ़िलहाल इसके आ, कह सकते हो सीईओ कह सकते हो या महानिदेशक कह सकते हो, इसके हैं जो हेड हैं, ऐसा भी कह सकते हैं। तो बिना टाइम को वेस्ट किए हुए शुरुआत करते हैं Editorial की। Editorial में लिखा हुआ है of hope and vigilance. Hope का मतलब आशा, vigilance का मतलब होता है निगरानी।
vigilance का मतलब निगरानी, यानी कहने का मतलब ये हुआ कि आशा तो एक जगी है, लेकिन इसमें अभी आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है, इसकी निगरानी रखने की ज़रूरत है, इस पर आपको तत्पर रहने की ज़रूरत है। यानी vigilance इसमें कमी नहीं होनी चाहिए। हले हालांकि अब ये कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक global health emergency नहीं है, फिर भी इससे रिलेटेड आपको ध्यान में रखना ज़रूरी होगा। अनाउंसमेंट that a announcement की COVID nineteen pandemic is no longer a global health emergency. Announcement हुआ है, यानी घोषणा हुई है कोविड नाइन्टीन के रिलेटेड कि ये अब ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी नहीं रहा, यानी ये वैश्विक आपातकाल, स्वास्थ्य आपातकाल अब नहीं रहा। The World Health Organization's announcement gives hope. World Health Organization का जो अनाउंसमेंट है यानी घोषणा है वो हमें आशा प्रदान करता है। But there is a message of caution, अभी भी सावधानी बरतने का भी संदेश देता है। ये नहीं कि अब हम लोग निश्चिंत हो गए कोविड नाइन्टीन नहीं रहा, कोविड नाइन्टीन है लेकिन अभी हेल्थ इमरजेंसी नहीं रहा, ये ऐसा समझना है, ये मत समझना कि सब अब ख़त्म हो गया। The world's lived experience with pandemics has conferred it with the certitude that epidemics when is die down. कह रहा है कि वर्ल्ड का जो अभी हाल फिलहाल का जो एक्सपीरियंस है, जो पेंडेमिक्स के साथ इसका रहा है, जिसको इसको सर्टिफाई भी किया है कि अब जो एपिडेमिक्स है, ये जो एपिडेमिक्स का मतलब होता है कि जब आप किसी एरिया के अंदर बड़े पैमाने पर किसी रोग का फैलना, ठीक है, तो ये जो एपिडेमिक है इसका जो वेन मतलब खतरा है अब क्या हो गया है, डाई डाउन मतलब अब ख़त्म हो गया है। और कह सकते हैं और ट्रांसफॉर्म्स इनटू सीजनल आउटब्रेक्स, और ये जो एक सीजनल आउटब्रेक की तरह हो गया है, आउटब्रेक का मतलब होता है फैलना, यानी एक पर्टिकुलर सीजन में ये फैलने वाला हो गया है। Covid nineteen is no exception, COVID nineteen भी इसमें अपवाद नहीं है। यानी विश्व ने एक्सपीरियंस किया है कि पेंडेमिक्स जो होता है वो धीरे धीरे क्या हो जाता है, एपिडेमिक्स हो जाता है। पेंडेमिक्स कहने का मतलब वैसा आ, वैसा कोई रोग जो बियॉन्ड बाउंड्रीज फैलता हो, यानी कि किसी देश में सीमित ना होकर के पूरे विश्व में फैलने लगे, वो पेंडेमिक होता है। एपिडेमिक जो किसी देश के पर्टिकुलर एरिया में या देश में ही रह जाए, बाउंड्रीज को क्रॉस ना करे, वो एपिडेमिक्स हो गया। तो जो वर्ल्ड एक्सपीरियंस किया है अलग अलग पेंडेमिक्स को, उसको फिर धीरे धीरे क्या हो जाता है, वो एपिडेमिक्स में बदल जाता है और फिर इससे जो खतरा होता है वो कमता जाता है। और ये धीरे धीरे क्या हो जाता है, एक सीजनल आउटब्रेक की तरह होता है, एक मौसम में वो फैलता है फिर वो ख़त्म हो जाता है। कोविड नाइन्टीन भी अब इसका अपवाद नहीं रहा, यानी कोविड नाइन्टीन भी अब उसी कैटेगरी में धीरे धीरे आता जा रहा है। The World Health Organization W H O director general, जिनका नाम है टेड्रोस एडनोम, उन्होंने कहा है, जो डायरेक्टर जनरल हैं, कि last week declared, last week में डिक्लेयर किए on the basis of advice from the emergency committee, emergency committee के एडवाइस के अनुसार, जिसमें एक्सपर्ट्स रहते हैं, इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स रहते हैं, जो एक कमेटी बनी है, वो इन्होंने कहा कि that the COVID nineteen pandemic was no longer a public health emergency of international concern. अब ये कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है वो अब पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी नहीं रहा इंटरनेशनल लेवल की कंसर्न को लेकर के, इस, आ, अब कोई चिंता का विषय नहीं रही है। इंटरनेशनल कंसर्न जब वैश्विक चिंता का विषय बन जाता है कोई भी रोग, तो उसको हम लोग public health emergency of international concern के लेवल में रखते हैं और ये डिसाइड कोविड नाइन्टीन या फिर कोई भी रोग हो उसके बारे में डब्ल्यू एच ओ करता है, किसको पेंडेमिक कहना है, किसको एपिडेमिक कहना है, किसको हेल्थ इमरजेंसी में लाना है। एक कैटेगरी कैटेगराइज कौन करता है, वो डब्ल्यू एच ओ करता है। और डब्ल्यू एच ओ ने ही 2020 में इसको ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी माना था और अब उससे इसको अलग कर दिया है। After over three years he was reading down an emergency that he first announced on January 30, 2020. अब देखो क्या हो, यहाँ पे समझने वाली बात है कि करीब तीन साल हो गए जब इसको ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी अनाउंस किया गया था और ये था January thirty two thousand twenty. Forced by a rapidly spreading infection that moved from China to twenty other nations across the world. इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी आपको पता ही है कि चाइना से शुरुआत हुई थी इसका, और ये फैल करके बीस दूसरे देशों में भी फैल गया अक्रॉस द वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड में। Doctor Tedros notably invoked hope when he declared that COVID nineteen was over as a global health emergency. Doctor जो टेड्रोस हैं, जो कि डायरेक्टर जनरल हैं, उन्होंने नोटेबली ये बात को इन्वोक किया, होप को आशान्वित किया, यानी उसको बढ़ाया, आशा बढ़ाया, और ये कहते हुए कि COVID nineteen was over, COVID nineteen अब ओवर हुआ as a global health emergency, global health emergency के तौर पे अब ये कोविड नाइन्टीन ओवर हो गया। But followed it up with a rider, यानी वो इनको इसको आगे बढ़ाते हुए कहते हैं I did not mean COVID nineteen was no longer a global health threat. उन्होंने आगे कहा कि ये मत समझ जाइएगा कि मैं ये बोल रहा हूँ कि कोविड नाइन्टीन अब ग्लोबल हेल्थ थ्रेट, थ्रेट मतलब खतरा नहीं रह गया, यानी वैश्विक खतरा नहीं रह गया, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, उसके कैटेगरीज तो केवल बाहर निकाल रहा हूँ।
Over the months leading up to the announcement, various experts with the WHO were laying the ground, urging that it was time to treat COVID-19 quite like seasonal influenza. करा के समय के साथ जो एक्सपर्ट्स हैं वो इस पे काम कर रहे थे ग्राउंड लेवल पे, और उन्होंने कहा है, अर्ज किया है, अर्ज का मतलब कहना कि that it was time to treat COVID nineteen quite like seasonal influenza. और एक्सपर्ट्स के टीम ने इसको कहा है कि कोविड नाइन्टीन को हम लोग सीजनल एक इन्फ्लुएंजा की तरह ट्रीट करते हैं। For a world, for a world fatigued by great loss, वैसा वर्ल्ड जो पूरी तरह से थका हुआ है बहुत बड़े पैमाने पर लॉस से, जिसमें ह्यूमन बींग्स की लॉस हुई है, otherwise caused by COVID nineteen pandemic and exhaustively on guard the disease announcement, disease का मतलब यहाँ पे director general announcement brought a collective sigh of relief. कह रहा है कि वैसा वर्ल्ड जहाँ पे ज़्यादातर लोग बहुत ज़्यादा लॉस में चले गए हैं, उससे थके हुए हैं कोविड नाइन्टीन से, इसमें ह्यूमन है, दूसरे अगर मामले को देखें ये कोविड नाइन्टीन की वजह से पूरी तरह से एग्जॉस्टेड है, सब चीज़ थका हुआ है, वैसे लोग ध्यान दिए हुए थे कि डीजी क्या अनाउंसमेंट करते हैं, डायरेक्टर जनरल की अनाउंसमेंट पर ध्यान बनाए हुए थे, और जब ये आया तो सब के लिए कलेक्टिवली कह सकते हैं एक साई ऑफ रिलीफ का मतलब होता है राहत की सांस, सार, सारे लोगों ने राहत की सांस ली। हाउएवर, हालाँकि the task now for W H O and nations to is to ensure that this announcement is not selectively received. अब हालाँकि ये जो टास्क है डब्ल्यू एच ओ के लिए और नेश और भी देशों के लिए जो इससे प्रभावित हैं, इस बात को सुनिश्चित करने के लिए कि कोई भी ये जो अनाउंसमेंट हुआ है वो किसी पर्टिकुलर देश के लिए नहीं हुआ, इसको सेलेक्टिवली नहीं लेना है। To prevent the world from slipping into a torpor of complacence. Torpor of complacence का मतलब ये हो गया कि फिर से वो स्थिति में चला जाना, यानी रोकना है फिर से कि फिर से उस कंफर्ट जोन में न चला जाए आदमी और भूल जाए कि पीछे क्या हुआ था। यानी उससे आपको क्या करना है, प्रिवेंट करना है वर्ल्ड को, ये नहीं कि आप समझ जाए कि इस ओवर हो गया और फिर से वही स्थिति में चले जाएं। फोर क्योंकि, <clears throat> four का मतलब यहाँ पे क्योंकि समझिएगा, for COVID nineteen COVID is not over, क्योंकि कोविड अभी क्या हुआ है, ओवर नहीं हुआ है। Multiple variant and sub variants continues to emerge regularly, रोज़ प्रतिदिन अलग अलग इसके वेरिएंट्स या सब वेरिएंट्स उत्पन्न होते हैं, सामने आते हैं। And it has not yet settled into a seasonal pattern, ये कोई सीजनल पैटर्न नहीं हुआ कि इसी सीजन में ये बढ़ता है या घटता है। That one can read, जिसको एक आदमी आसानी से आकलन कर सकता है। रीड मतलब पढ़ना नहीं, यहाँ पे आकलन करना है, और इससे अपना बचाव कर सकता है, इसे रोक सकता है।
At any point of time, किसी भी समय, it is possible that a new variant और recombinant may lead to rapid transmission. किसी भी समय इसका एक नया वेरिएंट आ सकता है, नया कॉम्बिनेशन आ सकता है। रिकॉम्बिनेंट का मतलब नया कॉम्बिनेशन आ सकता है और ये बहुत तेज़ी से ट्रांसमिट हो सकता है, फैल सकता है। ट्रांसमिशन का मतलब फैलना, रैपिड मतलब तेज़, तेज़ी से ट्रांसमिट हो सकता है। एंड कॉज सीवियर डिजीज और गंभीर रोग उत्पन्न कर सकता है। सीवियर का मतलब गंभीर। Resulting in hospitalizations and even higher mortality rates. और इसका रिजल्ट ये हो सकता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हॉस्पिटलाइज होंगे और हायर मोर्टेलिटी का मतलब मृत्यु दर हो सकता है इसका। यानी इसलिए इसको आप ये मत समझ जाना कि कोविड नाइन्टीन ख़त्म हो गया। हो सकता है कि इसका नया वेरिएंट आपको घातक एक खतरा पहुंचा सके। As global health experts continue to insist, जैसा कि ग्लोबल हेल्थ जो वैश्विक स्तर पे के जो एक्सपर्ट्स हैं लगातार इस बात पे जोर दे रहे हैं for health systems, health systems को लेकर के, eternal vigilance is essential. Eternal का मतलब यानी यूनिवर्सल, यानी पूरे वैश्विक तौर पे इस पे निगरानी रखना बहुत ज़रूरी है। To maintain a level of care, ताकि जो लेवल है, जो एक तरह से कह सकते हो सीमा है केयर करने का, उसको मेंटेन किया जा सके। And periodically, periodically test their capacity to respond to epidemic situation, और समय समय पर अपने कैपेसिटी का आकलन करते रहना चाहिए कि अगर कोई कोविड नाइन्टीन जैसा एपिडेमिक आता है तो उसको आप कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे। The impressive network of INSACOG laboratories capable of genetic sequencing, ये जो लेबोरेटरी है जेनेटिक सीक्वेंसिंग के लिए जाना जाता है, and even routine health trans infrastructure buildup during the COVID nineteen years must be utilized well. कहा जाए कोविड नाइन्टीन के समय में जो हॉस्पिटल्स वगैरह बने हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुआ है, उसका यूटिलाइजेशन होता रहे, यानी कि उसको बंद करके छोड़ देना है। It is also important not to take the foot off the pedal in terms of research and development into vaccine platforms. Take to take the foot off the pedal का मतलब होता है अपना पैर खींच लेना, यानी इसको छोड़ देना। यानी कह रहा है कि ये भी इम्पोर्टेंट है कि जो कोविड नाइन्टीन से लेकर को लेकर के जो वैक्सीन्स वगैरह बन रहे थे वहाँ, या फिर जो भी रिसर्च हो रहे थे इस मामले में डेवलपमेंट हो रहे थे, उससे अपना पैर नहीं खींच लेना है। अब निश्चिंत हो जाना कि जब ख़त्म ही हो गया तो क्यों इस पर रिसर्च करें, क्यों इसके मामले में डेवलपमेंट करें, क्यों इस मामले में ड्रग्स वगैरह बनाएं। तो ये नहीं है कि ये कहानी ख़त्म हो गई है।
जो ड्रग डिलीवरी सिस्टम है, एंटीवायरल्स है या एंटीबायोटिक्स है, ये सबसे अपना पैर पीछे नहीं खींच लेना है, अभी आपको इस पे वर्क करते रहना है। This will enable, ये आपको सक्षम बनाएगा, आपको क्या, देश को। This will enable nations to be prepared and on guard now just for COVID nineteen but also other emerging infections. इससे फ़ायदा क्या होगा कि आप प्रिपेयर्ड रहेंगे और आप गार्ड, गार्ड का मतलब यहाँ पे ध्यान रखेंगे कोविड नाइन्टीन या कोविड नाइन्टीन जैसे और भी इन्फेक्शंस हैं उसको सामना करने के लिए। At a personal level individuals will benefit from following the hygiene and precautions that become a habit during the COVID nineteen years. Personal level पे जो भी हम लोग हैं अपने हाइजीन का ख्याल रखेंगे, साफ़ सुथरा का ध्यान रखेंगे। जो भी प्रिकॉशंस आपने कोविड नाइन्टीन के समय में हाथ धोना या फिर जो साफ़ सफाई जो सीखा था उस हैबिट को कंटिन्यू रखेंगे। Particularly adhering to the vaccination schedule, और ख़ासकर जो वैक्सीनेशन का शेड्यूल है उसको फॉलो करना है। एंड फॉलोइंग हैंड हाइजीन, हाथ साफ करना है। And masking under certain circumstances, और जो भी परिस्थितियां हैं कोई विशेष परिस्थिति में आपको मास्क भी लगाना है। यह है कोविड नाइन्टीन की कहानी। मिलते हैं अगले एडिटोरियल में। Till then good bye and take care.